दोस्तों आज है फ्राइडे एंड जो अगला ट्रेडिंग सेशन होगा वो मंडे का होगा। एंड हमेशा की तरह आज मैं बताऊंगा ऑप्शन सेलिंग स्प्रेड, किस तरीके से आप मंडे को पोजीशंस बना सकते हैं ऑप्शन सेलिंग स्प्रेड की, जिसमें आपको कंसिस्टेंट प्रॉफिट होता है। एंड ये भी बताऊंगा सिमुलेटर पे बैक टेस्ट करके स्टॉक मॉक वाले सिमुलेटर पे कि किस तरीके से आपका पिछले हफ्ते का प्रॉफिट बना है निफ्टी पर जो एक्सपायरी हुई है, अगर आप उस पर ट्रेड करते तो आपको कितना प्रॉफिट बनता है सिर्फ और सिर्फ एक लॉट से। मार्जिन रिक्वायरमेंट इसमें बहुत ही ज़्यादा कम रहता है, आपका निफ्टी का एक पेयर सेल हो जाता है तकरीबन फोर्टी थाउजेंड के अंडर में, जिससे कि आप कम कैपिटल में भी ट्रेड कर सकते हैं ये वाली स्ट्रेटजी पर। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि आज का जो हमारा प्रॉफिट है वो कितना हुआ है। सेंसिबुल पे मैंने अपडेट कर दिया है, इसे आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं और यूट्यूबर्स की तरह नहीं हूँ, मैं खुद प्रॉफिट करता हूँ, इसीलिए आपको भी अच्छी अच्छी स्ट्रेटजी बता सकता हूँ जो प्रॉफिटेबल होती हैं। एंड अब देखिए, मैं कोई भी ऐसी चीज़ नहीं करता कि निफ्टी के चार्ट पर लाइन वगैरह खींच ली एंड सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लिए, ये सब मुझे पता है। जो चीज़ एक्चुअल में काम कर सकती है एंड जो कोई आ, सीख सकता है वही चीज़ें बताता हूँ। जैसे कि स्प्रेड वगैरह है, स्ट्रैंगल, स्ट्रेडल, ये सारे लोग कर सकते हैं एंड कंसिस्टेंटली अगर करते हैं तो वो पैसा बना सकते हैं। अगर आप मेरी पोजीशंस देखना चाहते हैं तो ये रही मेरी पोजीशंस। मैं एंजल वन का यूज़ करता हूँ ट्रेड करने के लिए, इसीलिए मैं वेरीफाइड pnl भी आपका अपना शेयर करता हूँ, जिससे कोई भी फ्रॉड वगैरह के चांसेस ना रहे, क्योंकि मैं खुद एक लेजिट ट्रेडर हूँ, प्रॉफिटेबल ट्रेडर हूँ। इसीलिए आप मेरी वीडियोस देखेंगे तो आपको भी अच्छी चीज़ें समझ में आएंगी। ओपन ऑर्डर्स में अभी ये स्टॉप लॉस हैं तो डले हुए हैं, क्योंकि ये ज़ीरो हो गया ऑप्शन, इसीलिए मैंने स्कोर ऑफ नहीं किया था। अब बात करते हैं एंड बढ़ते हैं हमारी स्ट्रेटजी की तरफ, ऑप्शन सेलिंग स्प्रेड की तरफ। तो एक स्प्रेड क्या होती है सबसे पहले उसे समझते हैं। इसमें क्या होता है, एक एक्सपायरी को आप सेल करते हैं एंड दूसरी एक्सपायरी को आप बाय करते हैं एंड जो कुछ भी उसमें आपको थीटा मिलता है वही आपका प्रॉफिट होता है। सबसे पहले एक काम करते हैं, चेक कर लेते हैं ये, ये वाली स्ट्रेटजी आपको कब से चलानी होती है। अगर आप निफ्टी पर ट्रेड करना चाहते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसे मंडे से चलाएँ। अगर पिछला मंडे देखें तो कब, कब था, तो ये था ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई को, ट्वेंटी टू जुलाई two thousand twenty four. तो इसी को ही इस दिन पर आ जाते हैं हम लोग स्टॉक मार्केट सिमुलेटर प्लेटफॉर्म पे। एज it is चलता है, क्योंकि यहाँ पर स्टॉप लॉस वगैरह तो कुछ है नहीं ना, तो कोई दिक्कत भी नहीं होगी। यहाँ पर देखिए मंडे को हम लोग आ चुके हैं जुलाई ट्वेंटी टू और ट्वेंटी फोर। अब आपको एंट्री कब लेनी है वो भी देख लेते हैं। आप एंट्री कभी भी ले सकते हैं इस वाली स्ट्रेटजी में, इसमें कोई भी रूल वगैरह नहीं है, क्योंकि ये वाली स्ट्रेटजी एक पोजिशनल स्ट्रेटजी है। एंड एक चीज़ और, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि यूट्यूबर सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ के लिए काम करते हैं, वो है सब्सक्राइबर्स के लिए। प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, और कुछ भी नहीं चाहिए। मैं ऐसे वीडियोस रेगुलरली बनाता रहूँगा। मैंने देखा है बहुत सारे लोग रेगुलरली मेरा कंटेंट देखते हैं, वीडियोस देखते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लिया करो, कुछ नहीं जाता, सब्सक्राइबर मेरे बढ़ जाएंगे और आपको क्वालिटी कंटेंट मिलता जाएगा। तो चलिए अपनी स्ट्रेटजी पर आगे बढ़ते हैं। तो सिंपल चीज़ करनी है आपको। सबसे पहले देख लेते हैं अभी यहाँ पर आपकी जो करंट एक्सपायरी है वो कौन सी है एंड नेक्स्ट एक्सपायरी है वो कौन सी है। सबसे पहले इस कॉन्सेप्ट को समझिए। अगर मैं एंजल पर जाऊँ तो आपको एक अच्छा अंदाज़ा मिलेगा। यहाँ पर देखिए ये निफ्टी है, अगर मैं इसकी ऑप्शन चेन लगाऊं तो अगर जो सबसे पहली एक्सपायरी आने वाली होती है फर्स्ट ऑफ अगस्त जो दिखा रहा है आपकी, ये होती है आपकी करंट एक्सपायरी। एंड अगली एक्सपायरी जो दिखा रहा है वो एट्थ ऑफ अगस्त दिखा रहा है, मतलब कि आठ अगस्त की एक्सपायरी, तो वो होती है आपकी नेक्स्ट एक्सपायरी। तो इस तरीके से आपको समझना है। तो सेम चीज़ यहाँ पर करते हैं। यहाँ पर बाईस जुलाई के दिन पर हम लोग आ चुके हैं, ये प्रीवियस डेटा पर काम कर रहे हैं जिससे कि आपको अच्छी समझ में आए। अब बात करते हैं कि आपको करना क्या है। आपको सबसे पहले देखना पड़ेगा कि एटीएम आपका कहाँ है। एटीएम होता है एट द मनी ऑप्शन. देखिए अगर मैं आज के चार्ट के हिसाब से दिखाऊं तो है चौबीस आठ सौ है ना, twenty four thousand eight hundred thirty four. तो इसका जो आपका एटीएम हो जाएगा वो हो जाएगा twenty four thousand eight fifty, मतलब कि जो नियरेस्ट होगा। तो इसी केस में अगर मैं दिखाऊं आपको तो जो आपका एटीएम दिख रहा है यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, और जितने भी आपके ब्रोकर वगैरह रहते हैं ना वहाँ पर भी लिख कर आता है। ये लाइन जो दिख रही है ना, ये वाले सारे एटीएम हैं एंड इसके जो आगे जाते जाएंगे वो सारे ओटीएम हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर इसे करना है इसके एक ओटीएम पे, मतलब कि जैसे चौबीस चार सौ का एटीएम है आपका, उससे एक ज़्यादा स्ट्राइक, मतलब कि फिफ्टी एटीएम प्लस फिफ्टी, तो यहाँ पर ऐसे सेल कर देना है कॉल के केस में। एंड एटीएम माइनस फिफ्टी वहाँ पर आपको सेल कर देना है। आपको प्रीमियम पर इतना ध्यान नहीं देना है, प्रीमियम आपको थोड़ा बहुत ऊपर नीचे मिल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि प्रीमियम एक ऐसी चीज़ है जो आ, मार्केट के हिसाब से ढलते हैं, मतलब कि किस हिसाब से मार्केट का व्यू है उस हिसाब से, लेकिन आपको अपनी स्ट्राइक्स पर ही रहना है। तो मैंने क्या किया, एटीएम से एक स्ट्राइक ऊपर कॉल बाय सेल कर दिया एंड एटीएम से एक नीचे पुट सेल कर दिया। अब आपको आ जाना है नई एक्सपायरी पे, मतलब या फिर नेक्स्ट एक्सपायरी पे, ठीक है। तो यहाँ पर भी सेम आपको जो आपने जो सिलेक्ट करी है ना स्ट्राइक्स, अब उनको ध्यान में लेना है, क्योंकि एटीएम थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है अगर आप फ्यूचर के हिसाब से देख रहे हो तो। स्पॉट में तो आपका एग्जैक्टली सेम आएगा, लेकिन आप फ्यूचर पे क्लिक कर दोगे तो आपका ऊपर नीचे हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, twenty four thousand four hundred fifty की जो आपने कॉल सेल करी है उसे बाय कर लेना है अगली एक्सपायरी का, ठीक है। ये देखिए ये बाय कर लिया, यहाँ पर देखो ये प्रॉफिट में दिखाने लगा है। अभी ये सब चीज़ें छोड़ो, एंड यहाँ पर twenty four thousand three fifty की पुट को आपने यहाँ पर इसे बाय कर लेना है, सिंपल बस। अब अगर मैं पोजीशंस दिखाऊं तो आपको ज़्यादा कुछ समझ में आएगा। ये रही मेरी सारी पोजीशंस। मैंने 450 की कॉल को बाय किया है अगली एक्सपायरी की, एंड 350 की पुट को बाय किया अगली एक्सपायरी को। सेम स्ट्राइक्स पर मैंने करंट एक्सपायरी पर सेल किए हैं पोजीशंस। अब देखिए आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पर दिख रहा होगा, इसका कर्व जो दिख रहा होगा। अगर मैं दोबारा से इसे दिखाऊं तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। अब देखो यहाँ पर जो एस्टिमेटेड मार्जिन है, सबसे बड़ी चीज़ यही है, यहाँ पर आपको मार्जिन बहुत ही ज़्यादा कम देखने मिलता है। एंड अब देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट कितनी है आपकी, 63% की आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है। रिस्क टू रिवॉर्ड आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। कभी-कभी केसेस ऐसे आते हैं जब आपको one to seven, one to eight तक का रिस्क टू रिवॉर्ड देखने को मिल जाता है। एंड ब्रेक इवेंट्स भी आपके यहाँ पर बहुत लंबे लंबे होते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, इसको दो घंटे के हिसाब से आगे बढ़ाता हूँ, जिससे कि आपका भी टाइम बचेगा एंड आपको जल्दी जल्दी समझ में भी आ जाएगा। टू our add किया, ये वाली चीज़ देखते रहना, pnl ये चल रहा है, ये समझ लो कि आपने ये ट्रेड डाली है, बस वही चल रही है, ठीक है। फिर बढ़ाते हैं इसे, ऐसे ही आपको बढ़ाते जाना है। कब तक? जब तक आपका थर्सडे ना आ जाए, मतलब आपकी एक्सपायरी ना आ जाए। अब देखिए आपको जो प्रॉफिट दिख रहा है वो तेरह सौ पचास दिखने लगा है एंड अब आपका थोड़ा कम हो गया है, और वेडनेसडे आ गया, अब नाइन सेवेंटी फाइव का आपका प्रॉफिट दिखने लगा है एंड और बढ़ाते हैं और बढ़ाते हैं इसमें, अब आपका एक हज़ार छः सौ बीस मतलब कि सिक्सटीन हंड्रेड के समथिंग का प्रॉफिट दिखने लगा है, और बढ़ाते हैं ऐसे। अब देखिए आपका थर्सडे आ गया है एंड जो आपका प्रॉफिट है अप्रॉक्स टू थाउजेंड के समथिंग पहुंच चुका है। एस्टिमेटेड मार्जिन के हिसाब से देखें तो सात परसेंट का आपका प्रॉफिट दिख रहा है। और बढ़ाते हैं इसको, दस परसेंट का प्रॉफिट हो गया है। अब आपका थर्टी थ्री हंड्रेड का प्रॉफिट हो गया है एंड अब आपका जो लास्ट का रह गया है सिर्फ आप थर्टी मिनट के हिसाब से बढ़ाते हैं एंड आपको जो इसको स्क्वायर ऑफ करना है वो करना है पंद्रह अठारह पंद्रह बीस पंद्रह पंद्रह, इसके हिसाब से कर सकते हो, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आपका हेज रहता ही रहता है। यहाँ पर देखो अब पोजीशंस एक बार देख लेते हैं कि आपकी पोजीशंस किस तरीके से बनी है। लास्ट में क्या हुआ, जितनी भी बाय वाली पोजीशन थी उन्होंने लॉस दिया है एंड जितनी भी सेल वाली पोजीशंस थी उन्होंने आपको प्रॉफिट दिया है, क्योंकि वो देना ही था, वो दोनों जीरो हो गई, ये देखिए। एंड जो बाय वाली थी वो आपकी प्रॉफिटेबल रही। अब मार्केट ट्रेंड भी कर जाता तब भी आपको ज़्यादा लॉस नहीं होता है। अब देखिए, अब मैं आपको बताता हूँ इस स्ट्रेटजी में लॉस कब होता है, क्योंकि हर एक स्ट्रेटजी लॉस देती है। मतलब अब सबसे जो बड़ी चीज़ होती है कि उसका रिस्क टू रिवॉर्ड कितना है एंड उसकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट कितना है। इसका सब कुछ ठीक ठाक है क्योंकि इसमें ज़्यादा ट्रेड्स भी नहीं है एंड बिगनर्स के लिए अच्छी स्ट्रेटजी है और बहुत सारे इंटरमीडिएट्स भी इसे यूज़ करते हैं अपना रिस्क हैच करने के लिए। अब देखो, अब मैं आपको बताता हूँ इसमें आपको लॉस कब कब हो सकता है। सबसे पहली चीज़, जब भी आपकी वॉलेटिलिटी मतलब कि इंडिया विक्स ऊपर नीचे फ्लक्चुएट करती है तब आपको यहाँ पर लॉस देखने को मिलेगा, क्योंकि इसको स्टॉप लॉस ट्रेंड इनसे ज़्यादा कुछ मतलब नहीं है, क्योंकि ये क्या करता है, ये प्रॉपर यहाँ पर इसने क्या कर देता है, डेल्टा नेगेटिव डेल्टा न्यूट्रल कर देता है यहाँ पर आपको, क्योंकि आपने सेम स्ट्राइक सेल करी है, सेम स्ट्राइक बाय कर ली है, जो आपका डेल्टा था वो न्यूट्रल हो गया। लेकिन जो आपका थीटा बचता है वो थोड़ा प्ले में आ जाता है, क्योंकि थीटा आपका फिर बहुत धीरे धीरे कटता है जो आपकी करंट एक्सपायरी है। तो इसीलिए जब भी आपकी विक्स होती है ना वो ऊपर नीचे होती है तब यहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम आती है। एंड जब आपके मार्केट ट्रेंड ट्रेंडिंग रहते हैं ऊपर या फिर नीचे तब आपको इतनी दिक्कत नहीं होती है, आप कॉस्ट टू कॉस्ट ईजिली उठ जाते हैं। और बहुत टाइम ऐसा होता है ट्रेंडिंग मार्केट में भी आपको अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलता है। आपको रूल्स प्रॉपरली समझ में आ गए होंगे, इसीलिए मैंने आपको पिछले डेटा पर चलाकर दिखाया, जिससे कि आपको एक तरह ऐसा लगे कि सारी चीज़ें लाइव हो रही हैं आपके सामने। यहाँ पर आपको समझ गया होगा कि स्टॉप लॉस कुछ नहीं लगाना है एंड कुछ भी नहीं करना है आपको। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। ये ट्रेड जरूर बना लेना मंडे को, प्रॉफिट होने के चांसेस रहते हैं यहाँ पर, लॉस ज़्यादा नहीं होगा। और हाँ, इसको बीच में कभी मत काटना, भले ही आपको लॉस दिख रहा हो थोड़ा बहुत ज़्यादा भी दो ढाई हज़ार रुपये का, काटना इसको एक्सपायरी पर, क्योंकि इसमें इतना प्रॉफिट इतना लॉस हो ही नहीं सकता है। एंड ये वाली स्ट्रेटजी आपको बजट डेज एंड इलेक्शन वाले दिन एंड आपको कोई भी पॉलिसी वगैरह आती हैं उन उन पर नहीं चलाना है, क्योंकि वहाँ पर बहुत गंदी मूवमेंट्स होती हैं, ठीक है। तो नॉर्मल डेज जैसे कि ये वाले हैं, आपको यहाँ पर चलाना अच्छा काम करेगी। तो बस यही था सिंपल सा वीडियो। मेरा ऑब्जेक्टिव यही रहता है कि मैं आपको अच्छी चीज़ समझाऊँ, ना कि मैं आपको कुछ लाइन वगैरह में उल्टा सीधा बता दूं कि आज मैंने इस तरीके से ट्रेड किया, यहाँ पर मैंने पकड़ लिया, यहाँ पर पकड़ लिया, ऐसा कुछ नहीं होता है। जो कुछ भी मार्केट में एक्चुअल चीज़ें होती हैं वो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ, भले ही उसमें कम प्रॉफिट हो लेकिन प्रॉफिट हो, एटलीस्ट आप मार्केट में टिके रहो। तो बस आज का वीडियो यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं कल के एक और वीडियो में।